हेलो, मैं Preeti easy to cook से आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया arbi ka jhol बनाना बताऊंगी। arbi ka jhol यानी कि एकदम अरबी की हमें पतली और चटपटी सब्जी, जिस तरीके से आलू का भी झोल बनता है। आगरा की बहुत फेमस रेसिपी है, परंतु मैं इसे बहुत ही सिंपल तरीके से बनाऊंगी और ये बहुत तरीके से बनाई जाती है। तो आइए अब हम arbi ka jhol बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने 250 ग्राम बॉयल अरबी ली है। इसको छील कर अच्छे से इसको मैश कर लेंगे। बिल्कुल हमें इसे अच्छे से मैश करना है क्योंकि हमको इसको एकदम पतला रखना है, इसमें पीसीज नहीं दिखने चाहिए ज़्यादा। अब एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हमने देसी घी डाला, क्योंकि झोल है, रसे की सब्जी है, तो रसे की सब्जी जो होती है वो देसी घी में अच्छी लगती हैं। अब इसमें हींग डालेंगे, अजवाइन डालेंगे। आप देखिएगा कितनी जल्दी ये सब्जी बनती है और बहुत ही बढ़िया लगती है। इसको पूड़ी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं और कई तरीके से बनाई जाती है। मखाना डालकर भी बनाई जाती है बहुत ही ज़्यादा रिच ग्रेवी के साथ, परंतु बहुत ही मैं सिंपल तरीके से, एक अलग तरीके से बनाना बता रही हूँ जिसको आप रेगुलर वे में बना सकते हैं। अब इसमें हमने हरी मिर्च डाली दो कटी हुई। गैस हम एकदम धीमी रखेंगे इस समय ताकि मसाले जल ना पाएँ। धनिया पाउडर डाला सूखा, हल्दी पाउडर, खटाई डालेंगे और सब मसालों को अच्छे से भून लेंगे। बहुत ही गैस हमको सिम रखनी है। आप देखिएगा कितनी ज़रा सी सी अरबी में, कुल 250 ग्राम अरबी में आप 4 से 5 कटोरी सब्जी बना सकते हैं। अब इसमें देगी मिर्च डाली जो इसको अच्छा सा कलर भी देगी और ये काफ़ी अच्छी स्पाइसी सब्जी बनती है। अब इसमें जो हमने मैश करी हुई अरबी रखी है उसको डालेंगे। अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। आगरा की बहुत ही फेमस रेसिपी है ये। वहाँ आमतौर पर शादियों में भी ये जो है वो सब्ज़ी बनती है, परंतु वो थोड़ी बहुत ज़्यादा रिच होती है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। गैस को अब हम तेज़ कर लेंगे और तेज़ गैस पर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे ही उबाल आएगा तो ये सब अच्छे से मिक्स होने लगेगी अरबी। अब देखिए इसमें धीरे धीरे उबाल आने लगा है। नमक डालेंगे टेस्ट के अनुसार। साथ ही इसमें हम गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला हम और थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं अगर आप बहुत स्पाइसी खान खाते हैं तो। आलू का झोल की रेसिपी मैंने ऑलरेडी अपलोड की हुई है जिसको हम कचौड़ी के साथ खाते हैं।
अब इसमें उबाल आ चुका है। उबाल आने के बाद इसको हम धीमी गैस पर, एकदम सिम गैस पर, धीमी धीमी गैस पर पकाएँगे। तो इस तरीके से क्या होगा, बिल्कुल एक रस हो जाएगी, यानी अरबी और पानी बिल्कुल एक सा हो जाएगा। इस तरीके से नहीं कि पानी अलग जा रहा है, अरबी अलग जा रही है। करीब इसको हम दस मिनट तक इसको बहुत धीमी गैस पर पकाएँगे। तो आप देखिए कितनी जल्दी ये सब्ज़ी बन जाती है और बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट लगता है। झटपट बनने वाली सब्ज़ी है। अब इसके ऊपर हम हरा धनिया डाल देंगे, वरना आपके पास सूखा हो तो सूखा डाल सकते हैं। इस समय मेरे पास सूखा धनिया है। तो देखिए इस तरीके से हमारा अरबी का झोल बनकर तैयार है। इसे पूड़ी पराठे किसी के साथ भी खाइए, झटपट बनाइए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.